कॉंग्रिस के और से प्रिदेश की सभी सीटों पर प्रतियाशियों की घोशना हो चुकी है और सोमवार देर रात जारी हुए प्रतियाशियों की सूची में अजमेर से जहां बीनका के दमाद रीजु जुंजनवाला को टिकट मिला जिसके बाद रीजु जुंजनवाला ने पाइलेट से मुलाकात कर उनका आभार वेक्त किया इस मौके पर पतरकारों से बादशीत करते वे जुंजनुवाला ने कहा कि पार्टी आलाकमान ने जो विश्वास उन पर दिखाया है वे उस पर खरा उतरेंगे और साथ इस दोरान उन्होंने अजमेर में विकास कारियों को प्रात्मित्ता देना अपना मिशन बताया आप भी सुनिए क्या कुछ कहा है मैं यह राहूल जी ने अपने मुख्यमंत्री जी ने सक्षिन पाइलेट जी ने विनाश पांडे नी बहुत बड़ी जिम्मेदारी मेरे उपर सौपी है और मुझे इस लायक समझाए कि अजमेर जैसी महान सिटी को मैं रेप्रेजेंट कर सको तो इस पे मैं पूरा खाड़े उतरने की कोशिश करूँगा मेरे से जो कुछ भी हो जाएगा अजमेर के लिए राजस्तान के लिए मैं वो निरंतर करता है रहूँगा पहली प्रात्मित्री आखरी प्रात्मित्रा सिरफ जलाई जाए और राउल जी की सरकार सेंटर में बने ये दो चीज़ को देश लेके मैं मिदाद में देश और दुनिया की हर छोटी बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें एवन टीवी नियूज साथी बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप पासकें ताजा खबरों की की नियूज झाल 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 सकता टुनिया कि अधिक चीज़ को बने लावके पासकें लेक बाद पने लोटी तव पने दो पने लूझे लेक्टाइब हूशल साथा जा चीज़ प्रेस कि वें हार वेल ऑंट तोरें बने बादाइब हैं